हलो बच्चो मैं उशाशर्मा विक्टोरिस इंटरनेशनल स्कूल अत्रॉली अलीगर से आज हम क्लास सेकिंड में चैप्टर एट गड़हा खजाना के रीडिंग करते हैं ओके यस देखी बिटा चैप्टर एक बुड़ा किसाम था उसके तीन बेटे थे तीनों ही जवान और हट्टे कट्टे थे पर वे बहुत ही आलसी थे पिता की कमाई उड़ाने में उन्हें बड़ा मज़ा आता था मेहनत करके पैसा कमाना उन्हें अच्छा नहीं लगता था यानि आलसी थे वे बहुत अपने बेटों को बुला कर कहा देखो तुम लोगों के लिए मैंने अपने खेत में छोटा मोटा खजाना गार रखा है तुम लोग खेत को खोद डालो और उस खजाने को निकाल कर आपस में बाट लो दूसरे दिन बहुत सवेरे उस किसान के तीनों बेटे कुदालियां लेक खेत पर पहुँच गए और खुदाई शुरू कर दी नोनों खेत की एक एक इंचे जमीन खोद डाली पर उन्हें कहीं भी खजाना नहीं मिला अन्टमे निराश्रोकर पिता के पास पहुचे उन्हों फुरी पूरा खेत खोड डाला पर हमें कहीं भी खजाना नहीं मिला किसान ने जबाब दिया कोई बात नहीं तुम लोगों ने खेट की बहुत अच्छी खुदाई कर दी है अब मेरे साथ आओ हम इसकी बुवाई करें बाप बेटों ने मिलका खूब लगन से खेट की बुवाई की संयोग से उस वर्स बरसात भी समय पर हुई और बहुत अच्छी हुई खेट में खूब पैदावार हुई फसल पक जाने पर खेट की शोभा देखने ही बनती थी तीनों बेटों ने बड़े गर्व से अपने पिता को लहला हाती फसल दिखाई किसान ने का वाह क्या खूब फसल हुई है यही है वह है खजाना जिसे मैं तुम लोगों को सौपना चाहता हूँ अगर तुम लोग इसी तरह कड़ी मेहनत करते रहोगे तो ऐसा है खजाना तुम्हें हर वर्ष मिले गा मेहनत से ही हमें क्या मिलता है अच्छा परणाम मिलता है तीनों बैटों भी क्या की मेहनत की तो अच्छी फसल मिली आप भी मेहनत करेंगे तो अच्छे मांकस आएंगे स्वापड़ी दोबारा से बाई बिटा